कॉंग्रेस के दिगज नेता एहमद पटेल के निधन के बाद कल उनके वतन गाउं वैसे पीरामन गाउं में उनकी माता पिता की कबर के पास दफन मेधे की गई जहां हजारों के दात्मी लोगों द्वारा दिये गए उनके दुख सहयोग अंतरगत आज उनके पुत्र और पुत्री द्वारा लोगों का आबार व्यक्ति किया गया कॉंग्रेस के चानक के कहे जाते और कॉंग्रेस के दिगज नेता वैसे एहमद पटेव कॉरोन से संक्रमिट होने के बाद 25 नमंबर को उनकी निदन हो चुका तो वहीं ये समाचार के साथ राज के माहुल में भारी गहरा शोक चाया था कल उनके वतन वैसे पीरामन गाओं में माता पिता की कबर के पास ही उनकी दफनविदी संपन की गए जहां इस मौके पर कॉंग्रेस के युवा नेता राहूल गांती सहित देश भर के कॉंग्रेस के दिगज नेता हाजिर रहे थे तो वहीं हजरों की तादत में लोग भी उमर पढ़ते हुए एहमद पटिल को अंतिम विदा किया गया था एहमद पटिल की निदन और दफनविदी कारेकरम संपन होने के बाद आज उनके पुत्र फैजल पटेल और पुत्री मुम्तास पटेल द्वारा लोगों द्वारा दिये गए एहमद पटिल को प्रेम और उनके दुख में सहभागी होने के बदल आभार व्यक्ते किया था Namaste, I would like to thank all the well wishes of Shri Ahmed Patel Ji, our father. Thank you so much for all the warm wishes, condolences, messages and we must remember Mr. Ahmed Patel as a fine example of morals, ethics, values, culture. He was a gentle man, he was a gentle soul and we miss him immensely. Namaskar, आप सब का दिल से धन्यवाद इस मुश्किल घड़ी में हमारे परिवार का साथ देने के लिए. पापा आज नहीं रहे, बहुत मुश्किल होरा यकीन करते हुए, पर उपर वाले की मर्जी के सामने हम वेबस हैं. पापा हमेशा कहते थे, सब को साथ लेकर चलना, जिस यह हमारा मकसद होगा कि उनके काम को हम आगे बढ़ाएं. From the bottom of my heart, I thank you once again for all the love and support that you've given to my father and now to our family. Thank you very, very much.